इस समाज के अंदकार में सरवत्र, निराशा, उदासी और अज्ञानता है। हम ऐसे अंदकार में संसार में रहते हुए भी शान्ती, प्रेम, विश्वास और आशा के लिए संघर्ष रत है। एक दिन ऐसा अवश्य आएगा जब हमारे जीवन में संदुष्टी होगी। ब्लाग एक ग्रेस नामत लड़की की कहानी है, जो तो निराशा और अवसाद से भरा जीवन जी रही है। जिस निराशा और अवसाद में वह जीवन बुजा रही है, उन्हीं मरिस्थित्यों को वह अपने सपने में भी देखती है। एक भाग के शानी राद को जब वह गहरी नीन में होती है, उसके सपने में एक फरिष्टा प्रकट होता है। ग्रेस उसे कहती है कि वह उसे दुखों से उबार दे। फरिष्टा ग्रेस की प्रात्ना पर उसका मात दर्शन करता है। अब ग्रेस अपने सपने में फूलों से भरे वगीचों में, मेलों में और दूर दूर तक यात्राओं पर निकल पड़ती है। या उसे खर्टे मीखे अच्छे बुरे अनभव होते हैं। अब उसे दुनिया रंगीन लगने लगती है। दुख अफसाद धीरे धीरे समाप्त होने लगते है। ग्रेस अपने बीतर एक नया व्यक्तित, नई शक्ती वजोश अनुभव करती हैं। जो उसे एहसास करवाता है कि संसार के अंधकार पर हम सकारात्मक सोच के द्वारा ही नियंतरन प्राप कर सकते हैं। और जीवन के दुख तभी समाप्त होंगे जब हम अपनी इच्छाउ महत पर कांशाह को जबित रखेंगे। यदि जीवन में शान की प्रेंग और विश्वास हो तो यह दुन्या रहने के लिए सबसे सुन्दर जगे हूँ। धन्यवाद। अब प्रस्तो थै ब्लाप। पिंब बिञीड लूब लग जास्टब्ट पीसफिल्य। पर भीष को तर अवाद एस कि फॉड़े इच्छ पीस अब्स्तास बेकि में स्ट्रौंग्र अज़िस अज़ीव हमैन में झाल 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 झाल